मलाई अंडाकरी कैसी बनती है मलाई अंडा करी की रस्पी चलिए इस वीडियो में देखते हैं तो यह हमारी मलाई अंडा करी इसकी खुस्बू इसका टेक्शर आपको बहुत ही बढ़िया लगने वाला है यह देखे इसकी ग्रेवी तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले थोड़ी सी हल्दी औ हमारा सिंपल सा मसाला है और कुछ मसाले पढ़ेंगे जिसे मैं आपको आगे बताऊंगा तो यहां पे एक हांडी में हमने थोड़ा सा तेल ले लिया और इसमें हम अंडे को फ्राई करेंगे यानि कि अंडे को हम सेलो फ्राई करेंगे तो तेल को फैला लिया और उसके यहां से फ्राई भी हो जाते हैं तो बस दो मिनट के लिए आपको इसे मीडियम फ्लेम पे आपको इसे फ्राई कर लेना है तो अंडे हो गये हैं सलो फ्राय इसे हम निकाल लेते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा गहरा कलर नहीं करना है पस हलका सा गोल्डन इस तरीके से हो जाए इसे आप निकाल लीजे और बचे हुए तेल में ही हम यहाँ पे तेज पत्तर डालेंगे तो सुखी लाल मिर्चे डालेंगे और थोड़ा सा हम डाल देंगे जीरा और जीरा डालने के साथ साथ ही यहाँ पे कटे हुए प्याज को हम डालेंगे तो इस तरीके से देखे बारी कटे हुए प्याज को हमने लिया है तो इस तरीके से प्याज को आप काट लीजेगा और इसके बाद इसमें डाल देंगे और इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे मिला लेंगे और इसके बाद इसे ढख के हम पकाएंगे दो से तीन मिनट के लिए तो हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया अब इसे ढग देते हैं तो तीन मिनट तक इसे ढग दीजे और उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे यह खलका सा सुनेरा होने लगा है यहाँ इसका फ्लेम बढ़ाएंगे और एक मिनट तक इसे और पका लेंगे और मैं आपको इसका टेक्शर दिखा देता हूँ यह देखिए कुछ इस तरीके का गोल्डन आपको करना है ब्राउन मत कीजेगा वरना ग्रेवी का जो कलर है वो खराब हो जाएगा और अब यहाँ पे हम डालेंगे करी पत्ता तो करी पत्ता को मैंने चौप कर लिया है एक सी की बणिया खुरषबू ना आने लगे या करीबन दो मिनट के लिए आप इसे अच्छे से पका लिए जिसमें अधरक मेर्चर लैसुन अच्छे से पख जाएगा तो एक मिनट के लिए मैं इसे ढख देता हूँ तो एक मिनट के लिए मैंने इसे ढख दिया था मीडियम टू लो फ्लेम पे जिससे इसका आरोमा इसकी खुलबू जो है इसमें बनी रहेगी अच्छी तरीके से फिर से एक बार मिला लेंगे, मिक्स कर लेंगे और सुरू में जो हमने खल्दी और धनिया पाउडर का मसाला एक साथ मिक्स किया था उसे हम इसमें डाल देते हैं और थोड़ी देर के लिए इसे भी हम मिक्स कर देंगे जिससे कि ये जो मसाले है अच्छी तरीके से सारी चीजों में मिक्स हो जाए तो अब आपको क्या करना है कि दो टमाटर लेने है और उसे मिक्सी में पीस लेना है बहुत ज़्यादा फाइन करने की जुरूत नहीं है तो टमाटर को इसमें डाल देंगे साथ ही नमक डाल देंगे जिससे कि टमाटर को गलने में आसानी हो तो नमक इसमें डाल देते हैं और सारी चीज़े डाल देने के बाद आपको क्या करना है इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए, मिला लीजिए और फिर इसे ढख के पकाना है हमें ढख के पकाएंगे जिससे की टमाटर जो है अपना मॉइस्चर रिलीस करेगा और फिर उसके बाद तेल छोड़ेगा और मसाले को अच्छी तरीके से पकाएगा तो अब इसे हम ढख देते हैं पांच मिनट के लिए मीडियम टू लो हीट पे जिससे की अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाए तो करीबन पांच मिनट हो गए है आप देख सकते हैं अच्छी तरीके से सूप चुका है इसका मॉइस्चर खत्म हो चुका है अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स करना है आपको मीडियम फ्लेम पे रखके अब जो टाइम है ये तेल छोड़ने का टाइम है इस मसाले से तो आप इसे बस लगातार चलाते रहिए और इसे हमें तब तक इस तरीके से चलाना है जब तक तेल अलग न हो जाए तो आप देख सकते हैं इसके तेल अलग होने लगा है अब टाइम है इसमें नारियल का दूड़ डालने का नारियल का हम दूट डालेंगे कोई क्रीम और कोई मलाई हम नहीं डालेंगे नारियल के दूट से बहुत ही बढ़िया टेक्चर आता है और बढ़िया एक मिठास इसमें आती है बहुत ही बढ़िया टेक्चर हो जाता है तो आप इसका यूज कीजे इस recipe को बनाने के लिए यहाँ पर यह जो gravy है भी गाड़ी लग रही है तो हम इसमें क्या करेंगे कि पानी डालेंगे तो आधा glass मैंने यहाँ पानी डाल दिया है और पानी डालने के बाद एक बार अच्छे से mix कर लीजे आप और इसमें अब उबाल आएगा तो हम इसमें अंडा को डालेंगे जो हमने अंडे को फ्राई किया था उसे हम डालेंगे तो उबाल आने देते हैं अब यहाँ पर हम अंडे को डाल देंगे और डालने के बाद इसे एक बार अच्छे से mix कर लीजे एक चीज में और बता दू कि जिस रेस्पी में नारियल का दूद पढ़ता है तो रेस्पी थोड़ी गाड़ी हो जाती है बनने के बाद तो पानी आप अपने हिसाब से भी अड़ेस्ट कर सकते हैं अब रेस्पी में टाइम हो गया है थोड़े से गरम मसाला डालने का गरम मसाला डाल देंगे इसे एक बार अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और इसकी बहुत ही बढ़िया खुद बुआ रही है तो गरम मसाला डालने के बाद एक मिनट तक इसमें और उबाल आने देंगे कु यह हमारी मलाई अंडाकरी बन के बिलकुल तयार है, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी और नई रेस्पी है, आप इसे जरू ट्राइ कीजेगा एक बार और इसे कमेंट में जरू बताएगा रेस्पी आपको कैसी लगी, ऐसी मजदार रेस्पी के लिए मेरे चैनल को सब् करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें, तो यह हमारी मलाई अंडाकरी यह देखिए, बनने के बाद कितनी थिक हो गई है, बहुत ही क्रीमी है, और यह जो प्याज और टमाटर का टेक्स्चर है, और इसमें धन्या की फ्रेशनस जो आपको है, बहुत ही बढ़िया इसका ट करें, बहुत है।